इससे पहले हम रिसर्च में ऑब्जेक्टिव्स की statement, statement of problem, research question, hypothesis कैसे लिखे जाते हैं, ये बातें कर चुके। अब लॉजिकली इनके बाद जो अगला स्टेप रिसर्च के प्रोसेस में है वो Literature Review का है। Literature Review को शुरू करने से पहले मैं इस पॉइंट पे डिस्कशन आपसे करना चाहूँगा कि इंट्रोडक्शन में और Literature Review में फ़र्क क्या होता है। अमूमन ये देखा है हमने कि जब भी लोग अपने थीसिस में Literature Review लिखते हैं तो इंट्रोडक्शन और Literature Review को आपस में इस तरह से मिक्स कर देते हैं कि दोनों में फ़र्क देखना मुश्किल होता है। हम इसको जब तक क्लियरली अंडरस्टैंड नहीं करेंगे कि इनकी बेसिकली इनमें डिफरेंस क्या होता है और वो हमें कैसे नज़र आता है रिटन टेक्स्ट में, तब तक इनको लिखना शायद पॉसिबल ना हो। आप देखिए कि यहाँ मैंने लिखा है कि Literature Review और इंट्रोडक्शन के साथ लफ्ज़ रैशनल भी लिखा हुआ है। इंट्रोडक्शन बुनियादी तौर पे जो है वो आपकी स्टडी को क्यों करना चाहिए, आप लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करते हैं इसमें कि ये स्टडी करना क्यों ज़रूरी है। इसको मज़ीद वाज़ेह करने के लिए मैंने आपके सामने एक टेक्स्ट जो किसी रिसर्च पब्लिश्ड रिसर्च पेपर से लिया हुआ है वो आपके सामने रखा है। इसको मैं आपके लिए पढ़ता हूँ और आपने उससे ये फ़ैसला करना है सुन के कि क्या ये इंट्रोडक्शन से उठाया हुआ टेक्स्ट है या ये उसके Literature Review के पार्ट से लिया हुआ टेक्स्ट है। मैं इसको रीड करता हूँ, कुछ यूँ है। Approximately one third of American women are obese, और फिर कुछ साइटेशंस दी हुई हैं। Most are attempting to lose weight through either caloric restrictions, जिसको आप डाइटिंग कहते हैं अलोन, और caloric restrictions combined with increased physical activity, और फिर कुछ साइटेशंस हैं। Although the association of weight loss and reduction in health risk is acknowledged, a primary reason for women attempting weight loss is an improvement in satisfaction with their bodies, और फिर साइटेशन है। Analysis of body image as a changing process has been advocated. However, research on association of weight changes and changes in body satisfaction has been unclear. और फिर साइटेशंस दी हुई हैं। आप देखिए कि इसके आगे कंटिन्यू करते चले जाएं तो फिर अगला पैराग्राफ यूं शुरू होता है कि while obvious markers of one's body such as weight and waist circumference are readily available, और फिर उसकी थोड़ी डिस्क्रिप्शन आगे लिख दी कि अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो you can self weigh yourself, और या आप अपनी फिट ऑफ क्लोथ्स को चेक कर लें तो आपको पता चल जाता है। Some research suggest that feelings of competence and self-efficacy associated with participation in an exercise program predicts improved satisfaction with one's body and even when little physiological change actually occurs. ये इंपॉर्टेंट फिक्रा है जिसको आपने ध्यान से सुनना है और और इसको समझना है। इससे आगे लिखा हुआ है, research also suggest ethnic differences in what is acceptable to women regarding the shape and sizes of their bodies. और फिर citations है। For example, Euro-American women have been described as being more critical of their bodies than African American women. ये रिसर्च अमेरिका में कंडक्ट की गई, लिहाजा वहाँ पे मुख्तलिफ जो कम्युनिटीज़ रहती हैं ये उनका जिक्र किया गया कि उन कम्युनिटीज़ में ख़वातीन में जो अपना अपने अपीयरेंस से सेटिस्फेक्शन है वो किस तरह से देखी जाती है। Research on psychological responses to weight loss behavior have only rarely been accounted for ethnic differences. This is exemplified in some of our present research with obese women. अब इस इस टेक्स्ट को अगर मैं आपके लिए ब्रेक डाउन करूं तो देखिए, इस टेक्स्ट का स्टार्ट जिस पॉइंट से किया वो ये था कि जिस प्रॉब्लम को एड्रेस करना है वो क्या है कि ख़वातीन का अपनी फिज़िकल अपीयरेंस से मुतमईन होना। तो उन्होंने कहा उसको उसने शुरू की लाइनें अगर आप इसकी दोबारा रिकॉल करें, स्लाइड पे आपके सामने नज़र आ रही हैं, तो पहले दो तीन लाइनों में जो जिक्र है वो ये है कि ये प्रॉब्लम कितने लोगों का है। उसने कहा ऑलमोस्ट वन थर्ड, तैंतीस परसेंट ख़वातीन इस मसले से दो चार हैं। तो पहले आपको साइज़ ऑफ प्रॉब्लम बताया, साइज़ ऑफ प्रॉब्लम के बाद फिर आपको बताया कि इस प्रॉब्लम को एड्रेस करने वाले आप पहले रिसर्चर नहीं हैं, ये मसला लोग अपने तौर पे पहले से भी हल करने की कोशिश करते हैं। और उसके लिए लिखा वहाँ पे कि कुछ लोग डाइटिंग करते हैं और कुछ डाइटिंग प्लस एक्सरसाइज के ज़रिए से इसको हल करना चाहते हैं। तो इसका मतलब है ये भी बता दिया कि इस वक्त लोग इस मसले को हल करने के लिए क्या तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर उसने अगली अगली बात ये बताई कि अगर वाकई ये मसला सिर्फ़ और सिर्फ आपके वेट और वेस्ट का है, यानी आपका वज़न और आपकी हाइट आपस में मैच कर जाएं, तो ये चार्ट तो इंटरनेट पे अवेलेबल है कि किसी शख्स को अगर अपनी हाइट के हिसाब से कितना वेट होना चाहिए। लेकिन देखने में ये आया है कि वो लोग जो अमूमन इस क्राइटेरिया पे पूरा उतर रहे होते हैं, यानी उनका वज़न उनकी हाइट से मुताबिकत रखता है, लेकिन देखने में आया कि वो फिर भी अपने बॉडी से मुतमईन नहीं होते, अपनी अपीयरेंस से मुतमईन नहीं होते। और बहुत सारे लोग ऐसे भी देखने में आए जो कि ज़ाहिरन ओवरवेट कहलाते हैं, लेकिन वो अपने आप से, अपनी अपीयरेंस से मुतमईन है और ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं। सो, उन्होंने यहाँ आर्गुमेंट ये बिल्ड किया कि इसका मतलब है कि ये वेट और वेस्ट के रेशो का नाम नहीं है। इसीलिए इस सारे प्रोसेस के होने के बाद भी देखने में आया कि ख़वातीन बाज़ औक़ात इन पैरामीटर्स पे पूरा उतरते हुए भी अपने अपीयरेंस से मुतमईन नहीं होती। तो उसके बाद फिर उसने इसको एक नया टच दिया अगले पैराग्राफ में, वो ये था कि उसका कहना है कि ये प्रॉब्लम असल में फ़िज़िकल नौइयत का नहीं है कि आपका वेट और वेस्ट क्या है, ये प्रॉब्लम असल में साइकोलॉजिकल है। और उसको आर्गूमेंट के तौर पे इसने एक फ़िक्रा लिखा कि देखिए, बहुत दफ़ा लोग किसी भी जिम में, एक्सरसाइज क्लब में रजिस्टर हो जाते हैं, फ़ीस पे करते हैं और कभी भी वो उसके बाद नहीं जाते उस क्लब में एक्सरसाइज के लिए, लेकिन मेंटली सेटिस्फाइड हो जाते हैं अपनी अपीयरेंस से, हालांकि उनके जिस्म में कोई फिजियोलॉजिकल चेंज आई ही नहीं होती। सो, इससे उसने अपने आर्गूमेंट को बिल्ड किया कि इससे ज़ाहिर ये होता है कि जनाब ये मामला साइकोलॉजिकल है, ये फिज़िकल नहीं है। और फिर उसने आगे ये आर्गूमेंट बिल्ड किया कि अब मैं अपनी स्टडी में इसको as a psychological construct study करूँगा कि कौन से साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जो इंसान के अंदर उसकी अपीयरेंस से इत्मीनान को परवान चढ़ाते हैं, पैदा करते हैं। और फिर उसने आगे थोड़ा सा उसको स्ट्रेंथन करने के लिए आखिरी फ़िक्रे में कहा कि इस पे बहुत कम रिसर्च हुई है, लेकिन इससे पहले मेरी फ़लाँ रिसर्च है जिसमें मैं इस बात की तरफ पॉइंट आउट कर चुका हूँ या कर चुकी हूँ। तो देखिए कि एक सीक्वेंस में उसने ये चार काम किए। पहले उसने बताया कि प्रॉब्लम कितने लोगों का है, एक्सटेंट क्या है, वो इसको हल करने के लिए ऑलरेडी क्या कर रहे हैं, उनके हल करने से वो स्टिल एग्जिस्ट करता है, प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हुआ।
और मैं इस प्रॉब्लम को किस तरह देखता हूँ और किस तरीके से इसको अप्रोच करूँगा। ये चार बातें जब आप एक सीक्वेंस में बनाते हैं तो इससे बेसिकली आप Literature Review नहीं कर रहे, आप अपनी रिसर्च का आर्गूमेंट बिल्डअप कर रहे हैं कि मैं अपनी रिसर्च को किस तरीके से देखना चाहता हूँ, और यहाँ से लोग इसकी ज़रूरत का अंदाज़ा लगाते हैं जी। सो आप देखिए कि ये एक टिपिकल स्ट्रक्चर है जो आपके इंट्रोडक्शन के पार्ट में होना चाहिए और बुनियादी तौर पे ये स्टडी का रैशनल डिस्क्राइब करने वाली बात है। सो इस बात को जहन में रखते हुए, अलहदा से समझते हुए, अब हम अगले मॉड्यूल्स में Literature Review पे फोकस करेंगे कि वो किस चीज़ का नाम है।